2019 लोकसभा चुनाव में कांग्रेस को करारी हार का सामना करना पड़ा और Rahul Gandhi के लिए तो यह इतना बड़ा झटका था क्योंकि उनके आंतरिक सर्वे में कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी बनकर आ रही थी और उनकी ताजपोशी की पूरी तैयारी की जा रही थी। अखिलेश यादव को केंद्र में बड़ी जिम्मेदारी की बात कही गई थी। ओवैसी को मंत्रिमंडल में शामिल करना था। यह सभी चीजें भीतर खाने चल रही थी, परंतु नियति को कुछ और मंजूर था और पीएम तो छोड़िए, Rahul Gandhi को पार्टी के अध्यक्ष पद से इस्तीफा भी दे देना पड़ा था। अब एक रिपोर्ट में चौंकाने वाला खुलासा हुआ है कि Rahul Gandhi और उनकी टीम को यूपीए की जीत का पूरा भरोसा था। चलिए इससे पहले हम आगे बढ़े, आपसे अनुरोध है यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आए तो हमें गूगल पे या फोन पे के माध्यम से हमें सहायता राशि नीचे दिए नंबरों पर भेज सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। राहुल को बताया गया था कि कांग्रेस एक सौ चौरासी सीट जीतेगी। यदि इस आंकड़े में कुछ गलती भी हुई तो एक सौ चौंसठ सीट पक्की है। इसके बाद राहुल ने मंत्रिमंडल का खाका खींच लिया था। डीएम के नेता एम के स्टालिन को फोन कर केंद्रीय गृह मंत्री बनने का ऑफर दे दिया गया था। अखिलेश यादव, शरद पवार, उमर अब्दुल्ला और तेजस्वी यादव से भी कांग्रेस ने बात कर ली थी और केंद्र सरकार में बड़े मंत्री पद ऑफर कर दिए थे। यह सब 21 मई यानी राजीव गांधी की पुण्यतिथि वाले दिन हुआ था। बहरहाल 23 मई को जैसे-जैसे नतीजे आए, Rahul Gandhi और कांग्रेस के अरमानों पर पानी फिर गया। यही कारण है कि अब Rahul Gandhi अपनी टीम से बहुत नाराज थे और किसी भी बैठक में हिस्सा नहीं ले रहे थे। संडे गार्जियन ने पॉलिटिकल एडिटर पंकज वोहरा के हवाले से यह जानकारी प्रकाशित की है। रिपोर्ट में लिखा गया है कि कांग्रेस ने पहले ही तय कर लिया था कि नतीजे आने पर सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया जाएगा। इसके लिए दो लेटर्स बनाकर तैयार कर लिए गए थे, जिन्हें सबसे पहले राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत किया जाना था। विजय जुलूस की तैयारियां हो गई थी। कुछ बड़े कांग्रेस नेताओं को 24 अकबर रोड स्थित एआईसीसी के ऑफिस के बाहर 10,000 लोगों की भीड़ जुटाने के लिए कह दिया गया था। रिपोर्ट में आगे लिखा गया है कि इस मामले में राहुल को सबसे ज्यादा धोखा प्रवीण चक्रवर्ती से मिला, जो कांग्रेस का इलेक्शन ऑफिस देखते थे और पार्टी के लिए डाटा एनालिसिस करते थे। 21 मई को प्रवीण ने राहुल से मुलाकात की थी और कांग्रेस के एक सौ चौरासी संभावित विजेताओं की लिस्ट सौंपी थी। इस आंकड़े की दो बार जांच हुई थी। इसके बाद न केवल राहुल बल्कि सोनिया और प्रियंका भी जीत के प्रति आश्वस्त हो गए थे। राहुल ने पहली बार जीतकर आने वाले।
कांग्रेस के 100 सांसदों की लिस्ट बनाने को कहा था। राहुल ने उन नेताओं की लिस्ट भी बनवाई थी जो हार रहे हैं, लेकिन जिन्हें सरकार में शामिल किया जाना था। रिपोर्ट के अनुसार प्रवीण की लिस्ट मिलने के अगले दिन यानी 22 मई को Rahul Gandhi और प्रियंका गांधी ने मोर्चा संभाला। दोनों ने अपनी पार्टी और गठबंधन के बड़े नेताओं से संपर्क शुरू किया। खबर है कि राहुल ने स्टेलिन को फोन किया और गृहमंत्री का पद ऑफर किया था। शरद पवार से भी गुजारिश की गई कि वे सरकार का हिस्सा बने। अखिलेश यादव को भी अहम पद ऑफर किया गया। इस दौरान राहुल ने यह भी पूछा कि यूपी में महागठबंधन कितनी सीटें जीत सकता है, तो अखिलेश ने 40 से ज्यादा सीटों पर जीत का दावा किया था और कांग्रेस के खाते में 9 सीटें जाने की बात कही थी। राहुल ने बिहार में तेजस्वी यादव और जम्मू कश्मीर में उमर अब्दुल्ला से भी बात की। वहीं प्रियंका ने कांग्रेस शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों से बात की और उनसे बड़े नेताओं की लिस्ट मांगी जिन्हें केंद्र में मंत्री बनाया जा सके। कांग्रेस को अपनी जीत पर इतना भरोसा था कि नतीजों वाले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस का पूरा कार्यक्रम भी बन गया था। बहरहाल जैसे-जैसे नतीजे आए, राहुल का सपना टूट गया और जैसे ही चुनाव परिणाम आए वह इंग्लैंड भाग गए थे और आज फिर उसी इंग्लैंड से 2024 में सेंध लगाने का प्रयास कर रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज कहा कि विदेशी धरती पर भारत का मजाक उड़ाने वालों से सावधान रहने की जरूरत है। कर्नाटक के धारवाड़ में कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास करने के बाद उन्होंने कहा कि कुछ लोग विदेश में देश में बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi का नाम लिए उन्होंने कहा कि विदेश में देश के लोकतंत्र को नुकसान पहुंचाया गया है। Rahul Gandhi ने हाल ही में लंदन में भारतीय लोकतंत्र के खतरे में होने की बात कही थी। Rahul Gandhi पर परोक्ष रूप से निशाना साधते हुए उन्होंने कहा, हमें उन लोगों से सावधान रहना चाहिए जो विदेशी धरती से हमारे देश का मजाक उड़ाते हैं। वे हमारे भारत के खिलाफ बात करते हैं जो लोकतंत्र की जननी है। प्रधानमंत्री ने कहा, आज जब मैं भगवान बसवेश्वर की धरती पर आया हूं तो खुद को और धन्य महसूस कर रहा हूं। भगवान बसवेश्वर के अनेक योगदानों में सबसे प्रमुख है अनुभव मंडपम की स्थापना। इस लोकतांत्रिक व्यवस्था का दुनिया भर में अध्ययन होता है और ऐसी अनेक बातें हैं जिसके कारण हम दावे के साथ कहते हैं, भारत सिर्फ सबसे बड़ा लोकतंत्र नहीं, भारत लोकतंत्र की जननी भी है। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा, ये मेरा सौभाग्य रहा कि मुझे कुछ वर्ष पूर्व लंदन में भगवान बसवेश्वर की प्रतिमा के लोकार्पण का अवसर मिला। लंदन में भगवान बसवेश्वर लोकतंत्र की मजबूत नींव का प्रतीक अनुभव मंडपम। वो भगवान बसवेश्वर लंदन की धरती पर उनकी मूर्ति, लेकिन ये दुर्भाग्य है कि लंदन में ही भारत के लोकतंत्र पर सवाल उठाने का काम किया गया। भारत के लोकतंत्र की जड़ें हमारे सदियों के इतिहास से सींची गई है। दुनिया की कोई ताकत भारत की लोकतांत्रिक परंपराओं को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। बावजूद इसके कुछ लोग भारत के लोकतंत्र को लगातार कटघरे में खड़ा कर रहे हैं। प्रधानमंत्री ने आगे कहा, ऐसे लोग भगवान बसवेश्वर का अपमान कर रहे हैं। ऐसे लोग कर्नाटक के लोगों का, भारत की महान परंपरा का, भारत के 130 करोड़ जागरूक नागरिकों का अपमान कर रहे हैं। ऐसे लोगों से कर्नाटक के लोगों को भी सतर्क रहना है। प्रधानमंत्री मोदी ने हुबली धारवाड़ में कई विकास परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया। इन परियोजनाओं में आईआईटी धारवाड़ को राष्ट्र को समर्पित किया जाना शामिल है। इसका शिलान्यास भी प्रधानमंत्री मोदी ने फरवरी 2019 में किया था। इसके अलावा 1507 मीटर लंबे सिद्धारूढ़ा स्वामीजी हुबली स्टेशन को भी समर्पित किया गया। यह दुनिया का सबसे लंबा रेलवे स्टेशन है और इसे हाल में Guinness book of world records ने भी शामिल किया गया है। आपसे अनुरोध है, देशहित में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। हमें और आगे बढ़ने में हमारी आर्थिक मदद करें। आप हमें गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से हमारी मदद कर सकते हैं। हमारा नंबर है नौ नौ एक एक नौ पाँच पाँच सात एक नौ। आप सभी से एक अनुरोध और करना चाहेंगे, यदि आपको हमारे कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इसी चैनल की अन्य वीडियो को भी जाकर देखें और काम से काम दस ग्रुपों में या अपने हितमित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें।